नमस्कार मैं हूँ शत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB हिंदी नूज सक सम्वत 1945 विक्रम सम्वत 2018 आज सावन आदिक मास के क्रशन पक्स की त्रयोदेशी थी थी और दिन रविवार है तद अनुशार अंग्रेजी तारिक 13 अगस्त सन 2023 सबसे पहले एक नचर दिन पर की सुर्ख्यों पर केंद्रे मंत्रे की बेटे की राजी मंत्रे को शला नारनोल में आरती राव बोली ओम प्रकास युआउं को मुका देजिए अब आप बुजर्ग हो गए हैं नुँ में हुई हिंसा के बाद अब हालात सामाने हुए दंगो में 221 की हो चुके गरफतारी बाजारों में लोटने लगी है रोनक जनता दरबार में ग्रायम वंतरी अनिल वीज के दिखाए दिये तीखे तेवर सोनिपत पुलिस कमिशनर को बोले अब इन परिवानों को भी मिलेगा आईश्मान योजना के लाब बताएंगे पूरी अपडेट होके में भारत ने चोथी बार जीती एसेन चैंपियन्स ट्रोफी दो गोल से पिछड़ने के बाद मलेशिया को च्यार तीन से हराया भारत ने नो विकेट से जीता चोथा T20 किर्केट मैच सीरीज दो दो से बराबर हेंदी फिल्म गदर टूर इस साल की सेकिंड हाईस्ट ओपनर वनी एक दिन में कमाई 40 क्रोड रुपे महीं OMG2 ने 10 क्रोड रुपे तक कमाई अन्वार उलहाक होंगे पाकिस्तान के केर टेकर प्रधार मंदरी 13 अगस्त यानी आज लेंगे सपत संसद भंग होने के दो दिन बाद लिया ये फैसला हारियन SSA की तरब से CET गुरूप नंबर 56 और 57 प्रिक्षा को लेकर आई एक बड़ी अपडेट बताएंगे पूरी खबर और अब खबरें विस्तार से हारियन में मौसम विभाग ने 13 जून को 13 जिलों के लिए येलो अलट जारी किया है रविवार को 5 जिलों में भारी बारिश और अन्य आठ जिलों में गरत समख के साथ हलकी बारिश के संभावनों जाताई है मौसम विशेशक्यों का मानना है कि 15 अगस्त के बाद परदेश में मानसुन की सक्रेता बढ़ने के आसार है महीं चोदरी चलंड शिंग हरियान किर्शी विशुदला हिसार के किर्शी मोशम विग्यान विभागने 12 से 14 अगस्त के दोरान राजी में मोशम आमतोर पर प्रिवर्तन शील वे 20-20 में बादलवाई और कुछ एक स्थानों पर छिटपूट बुदाबांदी या फिर हलकी बारिश की संभावनों जाताई है राजी में मानसुन की स्क्रेता 15 अगस्त के बाद ही फिर से बढ़ने की संभावना बन रही है वहीं 20 अगस्त के बाद यानि अगस्त के अंत से बारिश में बढ़ोतरी होने का अनुमान विशे सग्या जता रहे है हरियाना में नई पुलिस महाने देशक यानि DGP के लिए टाइम कम बचा है 15 अगस्त को वर्तवान DGP के अगरवाल रिटायर हो रहे हैं यानि 3 दिन बाद 16 अगस्त को सुबे को नए DGP मिल जाएगा ऐसे में आब इसके लिए लोबिंग तेज हो गई है अभी तक 1990 बैच के IPS सदिखारी सत्रूजीत कपूर फ्रंट रनर चल रहे हैं लेगिन अब 1989 बैच के IPS ऑफिसर आर्शी मिस्रा भी रेस में सामिल हो गई है मिस्रा के लिए राश्टी स्वम्शिवक्षंग यानी RSS के कई बड़े नेता दिल्ली में पैर्वी करते दिखाई दे रहे हैं इस कान से DGP का मुगाबला काफी रोमांचक हो गए हैं अभी तक IPS सदिखारी सत्रूजीत कपूर सबसे आगे चल रहे हैं इसकी बड़ी वज़य ये भी है कि मुख्यमंटरी मनहुरलाल खटर के फेवरेट हैं हारियाना के मुख्यमंटरी मनहुरलाल खटर ने यम्नानगर दोरे के दोरान बड़ी घोशना की है उन्होंनी आईश्मान भार्त योजना का दायरा बढ़ाने का ऐलान किया है CM के एलान के बाद अब 3 लाग रुपे तक की सालान इंकब वाली परिवारों को भी आईश्मान भारत योजना का लाब मिलेगा 15 रुपे जमा कराकर लोग इस योजना का लाब उठा सकेंगे CM ने बताया कि 15 अगस्त से योजना के लिए पोर्टल खोल दे जाएगा अबी तक हरियाना में 30 लाग परिवार आईश्मान योजना का लाब ले रहे हैं CM के घोशना के बाद और 8 लाग परिवार इस योजना से जुट जाएंगे आईश्मान भारत PMJAY स्कीम हरियाना में चिरायू के नाम से संचालित की जा रही है महीं 5 लाग तक का सरकारी इलाज वे पैनल पर प्राइवेट अस्पतालों में करवास केंगे इसके साथ ही किसी भी अन्य दस्ताविश दिखाने की कोई आउश्यक्ता नहीं रहेगी हरियाना में सरकारी नौकरियों की अधिकतर भरतियां कोट में अटकती रही हैं इसी तरह 2019 में निकली कलार के 4778 में पदों की भरति में अब भ्यारतियों का 2022 में चैन हो गया पर आंसुर की को लेकर मामला हाई कोट में चला गया करीब 200 चैनीतों को हटाया तो उन्होंने स्टे ले लिया अभी मामला कोट में है वहीं 2022 में अगली 383 वेटनरी सर्जन की भरति में भी पेपर लिक वा आंसुर की का मामला कोट में गया और भरति पर स्टे हो गया सबसे बड़ी बात या है कि भरतियों को लेकर हरियाना करमचारी चैना आयोग इन्हीं H.S.S.E. के खिलाब कोट में 4000 से ज़्यादा केस चल लाई है किसी भी भरति में नॉर्मलाइजेसन तो किसी में परशनों को लेकर चुनोती दी गई है सरकारी नौकरियों के लिए परदेश में Common Eligibility Test यानी CET लागू किया गया है जिन भरतियों के विग्यापन तक जारी हो चुके थे उन्हें भी रद्ध कर दिया गया था ग्रूप C के लिए CET कराने में करीब 2 साल लग गई ग्रूप D के लिए CET तो अभी बाकी है अब तक करीब 6,000 नौकरियां दी गई है महीं सियो मनोरला लें का आएगी अब तक 110,000 लोगों को सरकारी नौकरिया दी जा चुके है अगले तिन महीने में ग्रूप C की 32,000 भरतियां की जाएंगी कॉंगरेस के सासनकाल में 11 भरतियां रद होई हमने हर भरति को पारदर्शिता से पूरा किया महीं पिछली सरकारों की विवादों को भी निप्टा रखिया गया महीं 50,000 युवाओं को अपना रोजगार शुरू कराने के लिए आगे बढ़ाय गया है हरियना के ग्रहम स्वास्त मंतरी अनिल विच का जनता दरबार लगा उन्होंने अंबाला केंट के पेड़वलू रेस्टाउस में परदेश पर से आई लोगों की फरयादे सुनी मोके पर यादिकारियों को आउशिक दिसा निर्देश भी दिये ग्रहमंतरी ने रात 9 बजे तक लोगों की फरयादे सुनी गोहाना पुलिस की कारवाई से खपा ग्रहमंतरी ने सीपी सोनिपत को कोल करके फटकार लगाई और बोले इट्स नोट गुड गोहाना से काफी सारी सिकायते आ रही है जो ठीक नहीं है अगर ऐसा ही रहा तो कोई भी बक्षा नहीं जाएगा करनाल के असंद से आई यूती ने बताया कि उसके भाई पर तेजदार हतियार से हमला किया गया उसके भाई की टांग और शीर पर गंभेर चोटे आई थी जिस पुलिस वाले की पास वेए केस था उसने कारवाई नहीं की अब वह जब जनता दरबार पहुंची है तो एसाई वीडियो कोल करके बोल रहा है कि पहुंच गई जनता दरबार यूती ने ग्रह मंतरी को पुलिस वाले का मोबाईल नंबर भी दिया इसके ठीक बात ग्रह मंतरी ने एसपी करनाल को कोल करके तुरंत एसाई का सुद्धिकन करने के निर्देश जारी किये महें महेंदरगड में बिजली बोर्ड में कारेरत करमचारी ने उस पर कई बदमासुद वारा हमला करने के आरोप लगाए उसने घटना से सम्मंदित वीडियो भी ग्रह मंतरी अनिल विज को दिखाई उसका आरोप था कि मामुली धाराएं लगा कर पोलिस ने आरोपियों को छोड़ दिया मंतरी विज ने एसपी महेंदरगड को मामले में सक्त कारवाई करने के निर्देश जारी किये हैं इसके अलावा भी अन्ने कई मामलों में एसाईटिक गठित की गई हिसार में 20 अगस्त को होने वाले पूरुषियम वोपेंदर सिंग हुड़ा की विपैक्स आपके समख्ष कारेकरम को लेकर सनिवार को दिपेंदर हुड़ा ने वरकरों के मीटिंग ले उन्होंने कहा कि आने वाले विधान सबाचुनाओं में कॉंगरेस पार्टी जिताओ उमिद्वारों को ही टिकट देगी टिकट वितरन की पार्टी का अपना तोर तरीका है पहले election committee फिर screening और फिर केंद्रे committee होती है जो टिकट वित्रन का फैसला लेती है परदेश पर में टिकट वित्रन करते समय जिताओ और टिकाओ दोनों तरह के उम्मिद्वानों को ध्यान रखा जाएगा माई 20 अगस्त को हर्याणा में दो बड़े फैसले होंगी एक फैसला होगा कि हर्याणा में खट्र सरकार जा रही है और हुड़ा के नेतर्तों में करने वाले लोगों को जनता शबक शिखाएगी दिपेंद्र हुड़ा ने कहा कि लोक्षभाच शौनाओं में पास मेने का समय स पलवल में रविवार यानि आज होगी इससे पहले इस महापंचायत को नू में ही आयुजित करने का निर्णा लिया गया था लेकिन कर्फ्यू और नू के हालातों को देखते विए परशासन के तरब से परमिसन नहीं दी गई जिसके बाद आयजुक्य ने इसे नू के बॉर् यात्रा पर पत्तराओं के बाद हिनसा पहल गई थी हिनसा के दोरान रो में होमगाड़ के दोजवानों साहित 6 लोगों की मौत हुई थी इसके साथी 150 से जादा वहानों को फूग दिया गया और हिनसा में 80 से जादा लोग घायल बताए गए हिंसा के बाद हरियाना के 9 जिलों में 12144 रागू की गई, जैतातर जिले में 12144 हटा दी गई है, फिलाहल नो में स्थिती धेरे धेरे सामाने होती दिखाई दे रही है हरियाना के कैथल जिले में कॉंगरेस ने अंबाला रोड स्थित सतकार पैलिस में कराए गए यूवार शंकल्प सम्मेलन में यूवां के साथ मिलकर सक्ति परदसन किया इस कारेकर में भारती राष्ट कॉंगरेस महासाचीव वशानसद रनदीप सिंग सुर्जेवाला ने मुख्य अतिति के रोब में सिरकत की कुराड में भी हाथ से हाथ जोड़ो अभ्यान चलाया इस दोरान उनोंने कहा कि मनोहर और दुशंत की सरकार ने हरियाना के यूव के भाविस्ट को बेज दिया है किसानों की आय दोगनी करने का वादा करके सत्ता में भाजपर सरकार ने किसानों को खून के आशूर उलाने और उने चलने का काम किया है किसानों को उसके फसल का MSP नहीं मिल पा रहा है रनेदिव सुर्जवाला ने कहा कि 2024 का चुनाव सत्ता प्रिवर्तन का नहीं बलिकि व्यवस्ता प्रिवर्तन का है हरियन के फ्रिदाबाद जिले में हड़ताल पर बैठी आसा वरकरों ने कैबिनेट मंतरी मूलचन सर्मा के कारेले का घेराव किया और मांदे बढ़ाने के लिए कैबिनेट मंतरी मूलचन सर्मा को अपना मांग पत्र सोपा आसा वरकर यूनियन की परदान हेमलता ने बताया कि पूरे परदेश में मंतरियों और विदाएकों के घेराव किया गया है उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा सिर्फ 8,000 रुपए का मांदे दिया जा रहा है इतने कम मांदे में आसा वरकर अपने परिवार का गुजरा भता नहीं कर सकती इसके साथ इस्वास्त विभाग द्वारा आसा वरकरों से अपने कारे से भी आधिकारे करवाया जाता है पार्नूल सहर में केंद्रे मंत्री राव इंदर्जे चिंग के बेटी आर्ति राव ने अनीक कारेकरमा में भाग लिया इस दुरान राज्य मंत्री ओंपरका सियादो भी उनके साथ रहे वहीं अपने भाशनों में आर्ति राव ने राज्य मंत्री को कहा कि आप बुजर्ग ह गए हैं इसलिए अब आप चुनाओ नए लड़कर यौओं को मुखा दें आरति राव के इस बयान के बाद जहां राजी मंत्री ओंप्रकाशियादो की टिकट करती इस बार नजर आ रही है वहीं वे भी अपने आपको नारॉल के मैदान से बाहर बता रही है परदेश में रा इंद्रे मंत्री राव इंदरजी सिंग के बैटी आरति राव राजनीती में शक्रे हो गई हैं वे नारॉल के अलावा अटेली में भी जनसभा कर चुकी हैं ऐसे में लोग कयास लगा रहे हैं कि आरति राव नारॉल यह फिर अटेली से चुनाओ लड़ सकती हैं इसलिए मं मुख्यमंत्री मनौलार खक्रनी यम्नानगर में जन संभात किया कस्बार रादोर के गाँ बाकाना में मुख्यमंत्री ने लोगों को कई सोगाते दी उन्होंने कहा कि अब परदेष में तीन लाक रूपए वार्शिक हाय वाली परिवार talkedar मिलेगा इसके लिए वे पंद्र भारत योजना का लाव एक लाख असी हजार रुपए के आई वालों को भी मिल रहा था अब तीन लाख रुपए तक के आई वाले इसका हिसा बनेंगे 15 अगस्त चे योजना के लिए पोर्टल खोल दे जाएगा 15 रुपए के साथ योजना का लाव भी मिलेगा 8 लाग परिवा के लोग आपके पास वोट मांगने आएंगे आपको वादे कर भरमित करने का काम भी करेंगे मुक्यमंत्री मनहोलाल खटर ने कहा कि आपको किसी के बहगाव में आने की कोई आउशकत नहीं है आपको ऐसी पार्टियों को चुनाओं में धूल चटा कर बाजपा को दोबारा पुलिस की कारवाई के बाद पंचैतों में भी हटकम मच गाया है गाव में घुचने पर रोग लगाने के पीछे चोरी के घटनाओं को हवाला दिया गया था खास बात यह है कि पंचैतों द्वारा लिखे के पत्रों में एक जैसे भासा लिखी गई थी हूब हो यही पत्र धेरे धेरे रेवाडी और फिर जज़ज़ जले के कुछ पंचैतों द्वारा भी जारी कर वारल किये गए पचाश स्य जादा पंचैतों द्वारा इस तरह के पत्र वारल किये जाने के बाद इस पर सवाल खड़े होने सुरू हो गय थे तीनों ही जिलों के अधिकारियों ने साफ कर दिया था कि भारत में रहने वाला कोई भी वैक्तिक किसी भी जगह है आ जा सकता है कोई भी पंचायत इस तरह का बैन नहीं लगा सकते इसमें अपराद साबित होने पर तीन साल की सजा और जुर्माना दोनों भी हो सकते हैं हरियना में रासन की सरकारी दुकानों पर जुलाई महिने के दोरान सर्सों के तेल से वंचित रहे पात्र परिवारों को अगस्त महिने में जुलाई महिने का भी सर्सों का तेल वित्रित किया जाएगा इसके लिए लाबार्तियों को अलग अलग बायोमेट्रिक पंच करना पड़ेगा जो लाबार्तिय जुलाई मा के लिए आवंटी सर्शो तेल प्राफ्त करने से बंचीत रहे गए थे ऐसे लाबार्तियों को अगस्त मा में दोनों महिने का तेल बाटा जाएगा हरियाना में CET मेंस के ग्रूप नंबर 56 और ग्रूप नंबर 57 के प्रिक्षा का आयोजिन किया गया ग्रूप नंबर 56 के प्रिक्षा में पहले दिन उवी प्रिक्षा से 41 सवाल रिपीट हो गए जिससे मामला गर्मा गया अभ्यारतियों के बीच साफ नहीं था कि आगे क्या होगा इस प्रिक्षा को रद किया जाएगा या फिर क्या फैसला लिया जाएगा इस पर हरियाना SSC ने फैसला लेते विए प्रिक्षा की उत्रकुंजी जारी कर दिया है यानि कि प्रिक्षा को रद नहीं किया जाएगा दोनों गुरूपों के लिए आयो जी तुई प्रिक्षा की उत्रकुंजी आयो की वेबसाइट पर मोजूद है झाल झाल